Siwan के जेल में मुस्लिम कैदी करेंगे छठ पूजा, जेल में ही बनाया जा रहा है तालाब। नमस्कार, मैं हूं शिवांगी और आप देख रहे हैं A1NEWS BIHAR. Siwan के जेल में मुस्लिम महिलाएं छठ पूजा करेगी, जेल को दुल्हन की तरह सजाया जा रहा है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं, जेल में ही छठ पूजा करने की तैयारी चल रही है। जेल के अंदर ही पूरा धूमधाम से छठ पूजा मनाया जा रहा है। चार दिनों तक चलने वाला छठ महापर्व बिहार के लिए काफी खास होता है। इस पर्व को करने की इच्छा रखने वालों को किसी भी तरह की बाधा रोक नहीं सकती है। ऐसे ही सिवान जेल में देखने को मिल रहा है। जेल में बंद कैदियों के लिए जेल की सलाखें भी बाधक नहीं बन रही है। जेल में बंद कई कैदी इस वर्ष भी छठ पूजा कर रहे हैं और इसके लिए जेल प्रशासन का उन्हें भरपूर सहयोग मिल रहा है। सिवान की जेल में पिछले साल की तरह इस बार भी आस्था का महापर्व छठ पूजा की तैयारी शुरू हो गई है। खास बात तो यह है कि इस बार जेल में एक मुस्लिम महिला भी छठ पूजा करेगी, जिसकी पूरी व्यवस्था का जिम्मा सिवान जेल प्रशासन ने खुद लिया है। इस बार सिवान जेल में बंद रुखसाना समेत पंद्रह mahila kaidi छठ पूजा करेंगी। रुखसाना ने दो हज़ार इक्कीस में छठ पूजा की मन्नत मांगी और उपवास रखकर छठ व्रत किया था। इस बार भी वो छठ व्रत करेगी। इस संबंध में जेल अधीक्षक संजीव कुमार ने बताया कि इस बार करीब पंद्रह छठ व्रती महिला पुरुष जो इस महापर्व को करेंगे, जिसके लिए जेल के अंदर ही अर्घ्य देने के लिए एक छोटा सा तालाब और पूजा सामग्री की व्यवस्था जेल प्रशासन ही करेगा। प्रशासन के द्वारा तालाब पर लाइटनिंग की जाएगी और नए कपड़े पूजा के सामान उपलब्ध कराए जाएंगे, ताकि जेल में बंद छठ व्रतियों को किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना हो। पिछले वर्ष दो हज़ार इक्कीस में भी जेल में बंद कई कैदियों ने छठ पर्व किया था, जिसकी संख्या करीब आठ से दस थी। वहीं इस बार छठ व्रतियों की संख्या करीब दस से पंद्रह तक हो सकती है, जिसमें कुछ मुस्लिम छठ व्रती महिला भी है, जिसको देखते हुए सारे इंतजाम किए जा रहे हैं। आपको बता दें कि सिवान जेल में बंद एक मुस्लिम महिला से लेकर पुरुषों तक छठ व्रत रखने वाले हैं। बताया जा रहा है कि एक हिस्सा जो छठ करने के लिए होगा उसे दुल्हन की तरह सजाया भी जाएगा। वहीं जेल प्रशासन के द्वारा नए कपड़े भी उपलब्ध कराए जाएंगे। आपको बता दें कि पिछली बार जेल में आठ से दस कैदियों ने छठ किया था, इस बार यह संख्या बढ़कर पंद्रह हो गई है। लोकास्था का महापर्व छठ के गीतों से कोय, कोयलांचल में भक्ति का माहौल हो गया है। ऐसे में जेल में भी छठ पर्व के मधुर गीत बज रहे हैं। सिवान कारा में खास तौर पर छठ के लिए एक तालाब का निर्माण किया गया है। यहाँ एक मुस्लिम महिला कैदी छठ का व्रत रखती है और सूर्य को अर्घ अर्पित करती है। जेल प्रशासन ने उस महिला कैदी के लिए सभी प्रकार की वस्तुओं का इंतजाम किया है। जानकारी हो कि छठ पर्व इकतीस अक्टूबर को मनाया जाएगा। हालांकि छठ महापर्व की शुरुआत नहाय खाय के साथ अट्ठाईस अक्टूबर को इसकी शुरुआत हो जाएगी। छठ पर्व एक ऐसा महापर्व है जिसमें मूर्ति की पूजा नहीं की जाती है। लोक आस्था का ये पर्व चार दिन तक चलता है। छठ की पूजा संतान के स्वास्थ्य, सफलता और उसकी दीर्घायु के लिए निर्जला उपवास रखकर की जाती है। इस व्रत को सिर्फ महिलाएं ही नहीं बल्कि पुरुष भी रखते हैं। बहरहाल इस खबर पर आपकी क्या राय है comment बॉक्स में जरूर बताएं।